तो चलते इस वक्त की बड़ी खबर की हो पूरा मामला जनपत कानपुर दिहात कोतवाली भोगनीपुर छेतर के सुचगवा गाउ का है जहां गाउ की रहने वाली एक विद्वा महिला पर गाउ के ही दबंगो का कहरिस कदर फूटा की लाठी डंडों से मारपीट कर लहुलुहान कर दिया मां के साथ हो रही मारपीट के दोरान जब पिरित महिला का पुत्र उसे बचाने आया तो दबंगो ने उसे भी नहीं छोड़ा महिला के साथ हो रही मारपीट को देखते ही गाउं के पूर प्रधान वाने लोगों के पहुशने पर दबंग पिरित महिला वाउस के पुत्र को कुद्वाली में शिकायत करने पर जान से मारने की धमकी देकर भाग गए आपको बता दे कि गाउं के ही कुछ दबंग महिला की घर के आगे से लगातार ट्रक्टर निकाल रहे थे जिसके चलते महिला के घर का चबुतरा वर्नाली आय दिन छतिक रस्त हो रही थी जिसका महिला लगातार विरोध कर रही थी विरोध करने से नराज दबंगों ने महिला के साथ लाठी डंडों से मारपीट करते हुए लहू लुहान कर दिया वही महिला आपने पुत्र हुआ गाउं की पूरड़धान के साथ साथ गाउं के अनलोगों के साथ कोत्वाली फोगनी पुर पहुच कर शिकायती प्रातना पत्र देकर नया की गुहार लगाई जब इस सम्मन्द में कोतवाली भोगनेपूर कोतवाल राम बहादुर पाल से जब इस सम्मन्द में बातचीफ की गई तो उनके द्वारा बताया गया कि पिरित महिला के द्वारा शिकायती प्रातना पत्र दिया गया है। जाज कारवाई कर कारवाई की जाएगी। किस चीज से मार पिट करी है आप इसार में लाटी डंडों समला किया आप इसार में इसकी काई अपली कैसन दिलवाई आपने किज गाउं कर रहने वाले हूँ क्या मामला है कि हम सो रहे थे मम्मीय के लिए यह बाएर थे गर की अंदर जी लोग ममें बोला कि यह रोड बिगाड़ देते इसको एक बार सुधार दो तो यह लोग क्या बिगाड़ा देते हैं इसके लोग लड़का इनका बोला कि रंडी से बात नहीं करते हैं तो मम्मी को आकर इन लोगों ने समने अंदर आके मारा और कपड़े फार दिये किन लोगों ने मार पिट की इनके नाम किया है जगदीश स कोई रखा नहीं है हुरे हर्कत पार गर दे नोगे तो अच्छा आप इसमें पिताजी नहीं है पिताजी गुजर गए आप कहां पर आयो हम थाने पर आया हैं कहुंसे थाने में भोगनी पोष्ट आपने अपली केशन दी आपनी केशन दी है क्या माम यह बताया आप कुछ को तुने इब बुले आविसे